Hello guys, welcome to my YouTube channel civil on spot. तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं chemical admixtures के बारे में। तो जो हमारे chemical admixtures होते हैं ये concrete में दोस्तों बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं। इनका इनका बहुत ज़्यादा रोल होता है। जो हमारे chemical admixtures होते हैं एक्सेलरेट करने के लिए हमारा जो सेटिंग टाइम होता है, उसके बाद में रिटार्ड करने के लिए सेटिंग ऑफ सीमेंट को रिटार्ड करने के लिए जो हमारी जो वर्केबिलिटी होती है उनको इसको इंक्रीज़ करने के लिए, तो विदाउट इंक्रीजिंग वाटर, वाटर को बिना ऐड करे हुए वर्केबिलिटी को कैसे इंक्रीज़ वगैरह करते हैं, तो इन सब चीज़ों को आज हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा कि chemical admixtures कौन-कौन से होते हैं। तो आपको मैं बता दूँगी जो हमारे chemical admixtures होते हैं, जैसे एक्सेलेटर्स हो गया, हो गया, रिटार्डर्स हो गए, उसके बाद वाटर रिड्यूसिंग admixtures होते हैं जिसको हम लोग जनरली प्लास्टिसाइजर्स बोल देते हैं, उसके बाद सुपर प्लास्टिसाइजर्स होते हैं हमारे पास, एयर इंट्रेनिंग एजेंट्स होते हैं। तो इसको आज हम लोग अच्छे तरीके से बिल्कुल डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो यो ये क्वेश्चंस वगैरह इसमें से बहुत से क्वेश्चंस बनते हैं chemical admixtures में भी। हमारे जो SSC JE या RRB JE के हमारे एग्जाम्स वगैरह रहते हैं तो उनमें इसके बहुत से क्वेश्चंस पूछ, पूछे जाते हैं इन टॉपिक्स में से कि जो हमारे जैसे कि अगर हम मैं आपको एज एग्जांपल दूं तो कैल्शियम, जैसे कैल्शियम क्लोराइड है तो वो कौन सा मैं आता, मतलब उसका कौन सा chemical admixtures है, वो एक्सेलेटर्स में आता है, रिटार्डर्स में आता है, एयर एंट्रेनिंग एजेंट्स में आता है, प्लास्टिसाइजर्स है, सुपर प्लास्टिसाइजर क्या है वो, उसका काम क्या है, पर्पसेस क्या है, तो इन सब जैसे ये सब चीज़ें होती हैं। सॉल्युबल कार्बोनेट्स होते हैं वो कौन से होते हैं, तो इन सब चीज़ों के ऊपर बहुत से क्वेश्चन हमें पूछे जाते हैं। तो वन बाय वन हम इनको बिल्कुल अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ये होते हैं और इनका क्या-क्या यूजेज रहता है। तो हम स्टार्ट करते हैं एक्सेलेटर्स से। तो अगर मैं एक्सेलेटर्स की बात करूं तो ये कौन से सब्सटेंसेस होते हैं जिनको हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं जब लोग concrete में, किसके लिए, इसका पर्पसेस क्या रहता है, तो इंक्रीज़ करने के लिए हमारा जो हाइड्रेशन होता है, ठीक है, सीमेंट्स में, सीमेंट में क्या होता है, हाइड्रेशन प्रोसेस होता है ना, उसको रेट ऑफ हाइड्रेशन को इंक्रीज़ करने के लिए हाइड्रोलिक सीमेंट जो होते हैं, जहाँ क्या ये क्या करते हैं कि रिड्यूस करते हैं जो हमारा टाइम होता है सेटिंग का, सेटिंग का टाइम होता है ना सीमेंट को, उसको रिड्यूस करने के लिए इंक्रीज़ करते हैं ये रेट ऑफ हार्डनिंग को। जैसे हम, जैसे हम लोग कोई concrete बनाते हैं, हमने उसको प्लेस कर दिया, तो जो अगर उसमें हमने एक्सेलेटर्स डाले हैं तो ये क्या करेंगे, उसका जो इंक्रीज़ करते हैं रेट ऑफ हार्डनिंग को और स्ट्रेंथ डेवलपमेंट में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, ये एक इसकी एक बेसिक डेफिनेशन हो गई। तो अगर आपको ये एकेडमिक पर्पज़ के लिए भी पूछा जाता है तो उसके लिए भी आप इसको बेसिकली इसको रिफर कर सकते हो। मैंने बिल्कुल पॉइंट वाइज लिखा हुआ है। अगर आप किसी एकेडमिक पर्पज़ के लिए इसको कर रहे हो तो आपको ये मतलब कि एग्जाम में लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे इससे। और अगर आप किसी एग्जाम्स के रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं तो ये तो आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि मैंने बिल्कुल इसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा हुआ है हर एक पॉइंट को कि कहाँ पे इनको यूज़ किया जाता है, क्या कौन-कौन से होते हैं, ये पर्पसेस क्या होता है, तो आपको इनमें कोई डाउट नहीं रहेगा। ये बेसिकली वीडियो मैंने इसलिए बनाई हुई है क्योंकि मेरे को बहुत से डायरेक्ट मैसेज डीएम आ रहे थे Instagram पर भी कि एक वीडियो बनाओ जिसमें डिटेल में बताया जाए कि किस किस तरीके से कौन-कौन से होते हैं, admixtures क्या होते हैं, रिटार्डर्स क्या होता है वगैरह, हमारा वाटर रिड्यूसिंग एजेंसी admixtures जो होते हैं ये क्या होता है, तो इसलिए मैंने ये प्रॉपर वीडियो बनाई है। तो नेक्स्ट अगर मैं आपको बात बताऊँ इसके बारे में, तो ये क्या कहते हैं, हमारा जो rate of early strength development को है उसमें भी ये मतलब बड़े हेल्पफुल होते हैं, उसको इंक्रीज़ करते हैं ये। और ये कहाँ पे हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, हमारा जो कोल्ड वेदर होता है ना, कोल्ड वेदर कंडीशंस के लिए ये बहुत सूटेबल रहते हैं। और अगर मैं कॉमन इसकी बात करूँ, जो मतलब कॉमन एग्जांपल है ज़्यादातर हमें एग्जाम्स में देखने को मिलता है, तो वह है इसका कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड जो है मोस्टली यूज़ किया जाता है। और अगर और भी इसकी बहुत से एग्जांपल्स हैं, जैसे सॉल्युबल कार्बोनेट्स होते हैं हमारे, सिलिकेट्स हो गया, फ्लूसिलिकेट्स हो गए, उसके बाद सम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो होते हैं तो उनको भी हम लोग यूज़ करते हैं एज एक्सीलेटर, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आपको अच्छे से ध्यान रखना। अगर मेन पॉइंट्स की बात करें तो इसमें मेन पॉइंट्स क्या होते हैं कि यह क्या करते हैं, जो हमारा रिड्यूस करते हैं टाइम ऑफ सेटिंग को रिड्यूस करते हैं, और हमारा जो rate of hardening of hardening होता है concrete सीमेंट का, उसको क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, स्ट्रेंथ डेवलपमेंट में हेल्पफुल होते हैं, और ये हमारा rate of hydration of hydraulic cement को होता है उसको भी इंक्रीज करते हैं, ठीक है। और, और क्या होता है इसके पर्पसेस मेन बात करें तो rate of early strength development के लिए इंक्रीज करते हैं। कहाँ पे यूज़ किया जाता है, कोल्ड वेदर कंडीशन में यूज़ किया जाता है। और कॉमन एग्जाम्पल की बात करें तो कौन सा हो गया, कैल्शियम क्लोराइड। तो ये चीज़ें आपको एक्सीलेटर में ध्यान रखनी है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास रिटार्डर्स, ठीक है। तो नाम ही सजेस्ट कर रहा है जो रिटार्ड करते हैं, रिटार्ड करते हैं किसको, सेटिंग टाइम, जो सेटिंग ऑफ सीमेंट होता है, सेटिंग टाइम को नहीं, सेटिंग ऑफ सीमेंट को रिटार्ड करते हैं, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, रिटार्डर्स बोलते हैं। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर क्या होता है कि जब हम लोग कोई मिक्स बनाते हैं तो हमारा जो प्लांट्स में बनता है उसके बाद में हमारा साइड पे आता है, तो जनरल वहाँ पे हम लोग इसका यूज़ करते हैं। देखो अगर हमारा कोई प्लांट है तो वो अगर मान लो कि कोई दूर है थोड़ा, तो वहाँ से रेडी मिक्स concrete आ रहा है ताकि उसकी वर्केबिलिटी रहे, नहीं तो वो पहले ही सेट हो जाएगा ना। जैसे हमारा ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट है तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड का इनिशियल और फाइनल सेटिंग टाइम कितना होता है, इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, अगर आपको नहीं पता तो आप वहाँ पर जाके इन सब सीमेंट्स के रिलेटेड मैंने बना रखी है, देख सकते हो। अभी मैं बताता हूँ, जैसे ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट होता है उसका इनिशियल सेटिंग टाइम जैसे थर्टी मिनट्स होता है, तो अगर मान लो कि वहाँ से लाने के लिए थर्टी मिनट से ज़्यादा टाइम लग गया, ठीक है, रास्ते में ही, तो वो क्या करने लगा, ऑलरेडी स्ट्रेंथ गेन करना शुरू कर देगा, तो फिर ये उसकी वर्केबिलिटी में प्रॉब्लम आती है साइड पे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, रिटार्डर्स यूज़ करते हैं, क्योंकि वो रिटार्ड करते हैं सेटिंग अप सीमेंट को, ताकि जब तक वहाँ पर ना रहे वो प्लास्टिक स्टेट में बना रहे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग रिटार्डर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, स्लो डाउन करते हैं, केमिकल प्रोसेस होता है जो हाइड्रेशन का, ठीक है, concrete, concrete का, और उसको क्या करते हैं, प्लास्टिक बनाए बनाए रखते हैं, ठीक है, प्लास्टिक रहे वो और workable for a longer duration के लिए, लंबे टाइम के लिए। जैसे मैंने आपको बताया कि किसी रेडी मिक्स concrete से लाई गई तो उसके बाद में उसको जब तक उसको हम लोग प्लेस नहीं कर देते तब तक वो वर्केबल रहे, ठीक है। और यह इसको कहाँ पे पर्टिकुलरली यूज़ करते हैं, हॉट वेदर में, ठीक है, ऑलरेडी मिक्स concrete जो होती है मैंने अभी आपको बता दिया, where it is required to delay the setting up cement. यहाँ पे मतलब कि डिले करना हो, ठीक है, हमारा सेटिंग अप सीमेंट को डिले करना हो, जैसे हमारा हमने मान लो कि थर्टी मिनट से हमें ज़्यादा चाहिए, जैसे एक आवर्स के बाद हो, तो ऐसे इन कंडीशंस में हम लोग इसको यूज़ करेंगे। और अगर इसकी एग्जांपल्स की बात की जाए तो एग्जांपल्स आपको ज़्यादातर ध्यान में रखनी होती है, क्योंकि बहुत सी एग्जाम्स में मैंने डायरेक्टली देखा हुआ है, SSC JE के जो एग्जाम होते हैं, most of SSC JE के एग्जाम्स में इसकी एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन देखने को मिलेंगे chemical admixtures में से और स्पेशली रिटार्डर्स में से। ऐसे पूछ लिया जाता है कि जो शुगर है बताओ कि कोई मतलब रिटार्डर है या एक्सीलेटर है, तो आपको पता होना चाहिए शुगर क्या है, रिटार्डर्स का काम करता है, ये क्या करता है, रिटार्ड करता है सेटिंग अप सीमेंट को, ठीक है।
उसके बाद अगर अदर एग्जांपल्स की बात करें हम लोग तो कार्बोहाइड्रेट्स आ जाते हैं हमारे पास, उसके बाद जिप्सम आ जाता है, कैल्शियम इसका सल्फेट आ जाते हैं, स्टार्चेस आ जाते हैं हमारे, सॉल्युबल जिंक साल्ट्स वगैरह जो होते हैं, तो ये सब इसमें आ जाते हैं। तो आपके पर्पज़ के लिए आपको मतलब कि आपको कोई परेशानी ना हो, इसलिए मैंने ये बिल्कुल आपको स्क्रीन पे दे रखा है, तो आप इसको प्रॉपरली स्क्रीनशॉट ले सकते हो। कई बार क्या होता है कि जब हम लोग पढ़ते हैं तो तभी हमें याद रहता है, लेकिन बाद में हम लोग भूल जाते हैं कि क्या बोला था। तो इसलिए मैंने प्रॉपर स्लाइड बना रखी है। तो इसको आप क्या कर सकते हो कि जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आप साथ में एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट लेने के बाद जहाँ तो आप इसको लिख लीजिए, नहीं तो आप प्रॉपरली एक मतलब एक पीडीएफ के जैसा बना सकते हो। बहुत जल्द मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करने लगूंगा इन सब की। तो फिलहाल अभी हम लोग पीडीएफ नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, इसका मैं जल्दी से मतलब कि एक ऐप डेवलप कर रहा हूँ जिसमें आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी। तो अभी अभी के लिए आप स्क्रीनशॉट्स वगैरह ले सकते हो। तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा वाटर रिड्यूसिंग admixtures जो होते हैं, जिसको हम लोग प्लास्टिसाइजर्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारी जो सब्सटेंसेस होते हैं जिनको इनको हम लोग ऐड करते हैं concrete में, ठीक है, तो इंक्रीज़ करते हैं। मैंने आपको पहले बताया था वर्केबिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं और विदाउट मतलब इंक्रीजिंग द वाटर मतलब वाटर कंटेंट। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जब हम लोगों को क्या करना होता है, concrete की वर्केबिलिटी को इंक्रीज़ करना हो, ठीक है। अगर वर्केबिलिटी की बात करूँ तो मैं मतलब क्या होता है, जैसे वर्केबल concrete होती है ना हमारी, मतलब कि उसके हम लोग विदाउट एडिंग द वाटर उसमें पानी ऐड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। नहीं तो क्या होता है, अगर पानी ऐड करेंगे तो concrete मोर वर्केबल होगी, क्या होगी, फ्लो होगी, फ्लोइंग concrete होती है, ठीक है, वर्केबल जो होती है तो फ्लो कर जाएगी। लेकिन हम लोग इसमें क्या कर रहे हैं कि पानी ऐड नहीं करेंगे विदाउट एडिंग वाटर, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, प्लास्टिसाइजर्स ऐड करेंगे, ठीक है। तो प्लास्टिसाइजर्स के ऐड करने की वजह से क्या होगा कि concrete की हम लोग वर्केबिलिटी को इंक्रीज करेंगे, ठीक है, फ्लोएबल बनाएंगे उसको, ठीक है। तो यो ये चीज़ें होती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लास्टिसाइजर्स होते हैं। ये किसकी मदद से होता है, प्लास्टिसाइजर्स की मदद से होता है। और ये सब्सटेंस हम लोग ऐड करते हैं concrete में। और ये क्या करते हैं, making the flowing of concrete, ठीक है। अभी मैंने आपको बता दिया कि वर्केबिलिटी को इंक्रीज करना मतलब कि concrete को फ्लोएबल बनाना, ठीक है। तो जो बरके मतलब ये जो water reducing and flowable concrete होती है उसको हम लोग जनरली पंप से भी हम लोग क्या कर सकते हैं कि डाल सकते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा ऐसे बोलते हैं पंपेबल concrete है, तो उसकी वर्केबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, उसी वजह से वो पंपेबल बनती है, ठीक है। तो इस concrete को, फ्लोइंग concrete को हम लोग प्लेस कर सकते हैं इनएसेसिबल लोकेशन। अभी मैंने आपको बता दी, यहाँ पे नॉर्मली मतलब हम लोग ऐसे प्लेस नहीं कर सकते, जहाँ क्या चाहिए होता है, क्विक प्लेसिंग चाहिए होती है, तो वहाँ पर हम लोग इस जहाँ पर रिक्वायर्ड होती है तो वहाँ पर हम लोग क्या उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, प्लास्टिसाइजर्स ऐड करते हैं, ठीक है। तो समझ लो कि कहीं पे मतलब बहुत बड़ा प्लांट चल रहा है, वहाँ पे हमें मतलब बड़ी जल्दी काम करना और क्विक हमें प्लेसिंग चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, क्विक प्लेसिंग के लिए हमें concrete कैसे चाहिए, वर्केबल concrete चाहिए और पंपेबल हो सके, ठीक है ना। तो इसलिए हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं वहाँ पे। तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसको हम लोग अगर ज़्यादातर देखें तो कहाँ यूज़ किया जा सकता है, हैवली रेनफोर्स सेक्शंस जो होती हैं वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी SSC JE के एग्जाम्स में देखा हुआ है कि जो हमारी हैवली रेनफोर्समेंट सेक्शंस होती हैं वहाँ पे हम लोग कौन सा मतलब जो हमारा है उसमें हम लोग कौन सा admixture यूज़ करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए वाटर रिड्यूसिंग admixtures वहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। तो ये किसके लिए यूज़ की जाती है, for reducing the water cement ratio के लिए, ठीक है। अगर हमें वाटर सीमेंट रेशियो को रिड्यूस करना है और हमारी वर्केबिलिटी को भी इंक्रीज करना है तो वहाँ पे हम लोग क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिसाइजर्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये क्या प्रोवाइड करते हैं, extremely high strength of concrete होती है, यहाँ पे चाहिए होती है हमें, रिक्वायर्ड होती है, उन जगह पे हम लोग क्या करते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और एक इसकी एग्जांपल्स की बात मैं करूँ तो इसका आगे आता अपना आ जाता है लिग्नोसल्फेट, सल्फोनेट्स जो होते हैं, एस्टर्स होते हैं। उसके बाद जो एसिड्स ऑफ हमारा हाइड्रोक्सीलेटेड कार्बोक्सिलिक एसिड होता है उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, इनके जो डेरिवेटिव्स होते हैं इनको यूज़ कर सकते हैं। तो मोस्टली आपको इसमें से याद कर, याद रखना है, ये मतलब ज़्यादातर पूछा जाता है हमारा लिग्नोसल्फोनेट्स के ऊपर पूछा जाता है, हमारे जो लिग्नोसल्फोनेट्स होते हैं तो इनको हम लोग यूज़ करते हैं किसके लिए, वाटर रिड्यूसिंग admixtures के लिए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास सुपर प्लास्टिसाइजर्स, ठीक है। सुपर प्लास्टिसाइजर्स की अगर मैं बात करूं तो ये केमिकली अगर हम लोग देखते हैं तो डिफरेंट होते हैं नॉर्मल प्लास्टिसाइजर्स जो हमारे होते हैं, ठीक है। और ये क्या करने के लिए कैपेबल होते हैं, इंक्रीजिंग द स्लम्प वैल्यू हमारा, ठीक है। हम लोग स्लम्प टेस्ट करते हैं ना, हमारी जो वर्केबिलिटी होता है उसको हम लोग देखने के लिए स्लम्प टेस्ट करते हैं। आपको पता होगा कि हमारे फर्स्ट ऑफ कोन की शेप में वो आता है तो उसको हम लोग भरते हैं, थ्री लेयर्स में भरते हैं, ठीक है, टैम्पिंग रॉड से करके, तो उससे हम लोग स्लम्प चेक करते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, concrete के स्लम्प को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। इंक्रीजिंग करने के लिए कितना, twenty two sixty M M को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है, हम लोग सुपर प्लास्टिसाइजर्स का यूज़ करते हैं। तो ये क्या करते हैं, रिड्यूसिंग वाटर सीमेंट रेशियो, वो सेम रहता है, वाटर सीमेंट रेशियो को रिड्यूस करते हैं, जैसे नॉर्मली प्लास्टिसाइजर रिड्यूस करते हैं और इंक्रीज करते हैं उसकी स्ट्रेंथ को, ठीक है। और it does not increase strength of the concrete but it helps reduce, helps in reducing water amount which in turn increase the strength of the concrete, ठीक है। अल्टीमेटली ये क्या करते हैं कि डायरेक्टली स्ट्रेंथ को इंक्रीज नहीं करते, इनका कहने का मतलब ये है क्या करते हैं, हेल्प्स करते हैं इन रिड्यूसिंग वाटर अमाउंट, ठीक है। वाटर अमाउंट को रिड्यूस करते हैं, तो अगर इनडायरेक्टली अगर हम लोग क्या करते हैं वाटर अमाउंट को रिड्यूस करेंगे तो उससे क्या होगा, इंक्रीज होगी हमारी स्ट्रेंथ ऑफ concrete. तो हम जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग आपको बोला कि रिड्यूसिंग करते हैं वाटर सीमेंट रेशियो को और इंक्रीज करते हैं स्ट्रेंथ को concrete मिक्स में, ठीक है। तो वही पॉइंट हो गया ना, उसको वैलिड कर रहा है ये पॉइंट। आपको इस चीज़ का मोस्टली ध्यान रखना है कि ऐसा भी पूछ सकते हैं आपको कि क्या कि मतलब कि इंक्रीज़ करते हैं स्ट्रेंथ आपसे concrete को बाई एडिंग वाटर, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि या एडिंग वाटर नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं, इसको वाटर का अमाउंट जो होता है उसको रिड्यूस करते जाते हैं और उसकी वजह से क्या होता है, इंक्रीज़ होती है हमारी स्ट्रेंथ ऑफ concrete, ठीक है। तो अगर हम वाटर का अमाउंट रिड्यूस करेंगे और सुपर प्लास्टिसाइजर्स हमने ऐड करे हुए हैं तो उससे क्या होगा कि हमारी जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज़ होगी, क्योंकि सुपर प्लास्टिसाइजर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, वर्केबल बनाते हैं उसको, ठीक है। और अगर मैं इसकी एग्जांपल्स की बात करूं तो इसकी एग्जांपल्स में आप देखने को मिलेगा सल्फोनेटेड जो हमारे नेफ्थलीन फॉर्मेल्डिहाइड होते हैं, मॉडिफाइड लिग्नो लिग्नोसल्फोनेट्स होते हैं, तो वो सब इसकी एग्जांपल्स आ जाते हैं, ठीक है। उसका हम लोग यूज़ करते हैं इसमें पर्टिकुलरली। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है हमारे जो एयर एंट्रेनिंग एजेंट्स होते हैं, ठीक है। तो एयर एंट्रेनिंग एजेंट्स जो होते हैं हम लोग इन सीमेंट में इनको वेरी स्मॉल क्वांटिटीज मतलब of air entraining materials add करते हैं हम लोग। क्लिंकर्स जो होते हैं is being ground ground during manufacturing, ठीक है। जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग जब हो रहा होता है तो तब हम लोग इसको क्या करते हैं, इनको ग्राउंड करते हैं, ठीक है।
तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और एयर एंड टिंडिंग एजेंट्स जो होती हैं किसकी फॉर्म में होती हैं, बबल्स की फॉर्म में होती हैं, in the form of bubble in concrete during mixing. जब हम लोग मिक्सिंग करते हैं concrete तो उसकी ये किसकी फॉर्म में होता है, बबल की फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं टू इंक्रीज करने के लिए वर्केबिलिटी। और इनका मेन पॉइंट आपको याद रखना है, ये पॉइंट आपको बहुत से एग्जाम्स में देखने को मिलेगा। ये क्या करते हैं, रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं किसके, फ्रीजिंग और थाई के अगेंस्ट ही होता है ना, ये हमारा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और ये किस किस किसके लिए काम आते हैं, स्टॉप करने के लिए bleeding of concrete. Bleeding of concrete क्या होता है कि हमारा जो पानी का लेवल होता है ना, वो वाटर जो लेवल होता है वो ऊपर आ जाता है, ठीक है। और हमारे जो मतलब उसके में इंग्रेडिएंट्स होते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, वो नीचे बैठ जाते हैं, तो पानी लेवल ऊपर आ जाता है। तो उसको स्टॉप करने के लिए, ब्लीडिंग ऑफ concrete को स्टॉप करने के लिए एयर एंड ट्रेनिंग एजेंट्स हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और अगर इसकी मैं आपको कॉमन एग्जांपल्स की बात करूँ तो सल्फोनिक एसिड्स आ गया हमारा, हाइड्रोजन पेरोक्साइड आ गया, अल्मोनियम पाउडर आ जाता है हमारा। उसके बाद नेचुरल नेचुरल जो वुड रेजिन्स होते हैं हमारे होता है ना, क्योंकि जो मतलब कि वुड में से निकलता है, अगर आपने चीड़ वगैरह का पेड़ देखा होगा तो उसमें से रेजन वगैरह होता है ना, रेजन बोलते हैं हम लोग, जो निकलता है तो उसको हम लोग उसका भी यूज़ करते हैं, ठीक है। और क्या यूज़ कर सकते हैं, एनिमल्स और वेजिटेबल्स फैट एटसेट्रा जो सब्सटेंसेस होते हैं वो भी हम लोग इसमें यूज़ करते हैं। ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम point of view से कि जो एनिमल्स और वेजिटेबल्स की फैट होती है उसको किस मतलब कहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं, मतलब किस कंपाउंड्स के लिए यूज़ करते हैं, सुपर प्लास्टिसाइजर के लिए, प्लास्टिसाइजर्स के लिए, रिटार्डर्स के लिए। तो आपको पता होना चाहिए ये क्या है, एयर एंड ट्रेनिंग एजेंट्स होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है अच्छे से। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अब हम लोग बात करते हैं कुछ जनरल प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है। admixtures जो मतलब कि डायरेक्टली आपको सीधा सीधा पूछ लेते हैं। अभी हम लोगों ने ये सब देख लिया तो अब हम लोग देखते हैं कि पूरे जो admixtures होते हैं, ठीक है, chemical admixtures होते हैं, अब सभी आ गए जो मैंने आपको अभी मैंने डिस्कस करे आप लोगों के साथ, जैसे एक्सीलेटर्स हो गया, रिटार्डर्स हो गया, वाटर रिड्यूसिंग admixtures हो गए, सुपर प्लास्टिसाइजर्स हो गए और एयर एंड ट्रेनिंग एजेंट्स हो गए, पांचों के पांचों जो हैं। अब इनकी हम लोग ये प्रॉपर प्रॉपर्टीज़ देखते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं और जिनके बारे में आपको पता ही होना चाहिए क्योंकि ये आपको डायरेक्टली पूछी जा सकती हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, reducing required quantity of cement, ठीक है, रिड्यूस करते हैं जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ सीमेंट को होती है उसको रिड्यूस करने के लिए भी admixtures में काम आते हैं। वर्केबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है, without adding more water content. ये तो मैंने आपको बता दिया ना कि वर्केबिलिटी को इंक्रीज करते हैं without adding more water content. आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि कौन से वाला जो प्रॉपर्टीज़ है chemical admixtures की जो इंक्रीज करती है वर्केबिलिटी को, ठीक है। वैसे तो वर्केबिलिटी को बहुत सी दोनों प्रॉपर्टी, दो तीन प्रॉपर्टीज़ हैं जो इंक्रीज करती हैं, तो लेकिन मतलब प्रॉपरली कौन सी है जो हम इंक्रीज़ करती है वर्केबिलिटी को जो जो है, तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो कि वर्केबिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं without adding water water ratio, ठीक, वाटर कंटेंट, ठीक है, तो वो कौन सा है। और रिड्यूस करता है या अर्ली हीट ऑफ हाइड्रेशन जो होता है, ठीक है, उसको रिड्यूस करने के लिए और ओवरकम करने के लिए जो हमारा थर्मल क्रैकिंग होती है concrete में, उसमें हम लोग ये काम आते हैं, ठीक है। तो और क्या करते हैं, ये मेक्स concrete एसिड प्रूफ बनाने के लिए concrete को, सेग्रीगेशन को रिड्यूस करने के लिए काम कर सकता है ये, ठीक है। उसके बाद रिड्यूस करने के लिए हमारी जो ब्लीडिंग ऑफ concrete होती है, कौन सा ब्लीडिंग ऑफ concrete को रिड्यूस करता है, कमेंट्स में बताइए मेरे को। इंप्रूव करने के लिए पंपेबिलिटी, पंपेबिलिटी कौन सा करता है, मैंने अभी आपको बताया था पहले कि पंपेबिलिटी को इंक्रीज मतलब जो वर्केबल बहुत ज़्यादा वर्केबल होगी तो उससे क्या होता है, हमारी concrete जो होती है पंपेबल होती है, और जो हमारी इनएसेसिबल लोकेशन होती है वहाँ पे बहुत जल्दी हमें concrete चाहिए होती है, ठीक है, प्लेसिंग करने के लिए, तो वहाँ पर हम इसका काम लेते हैं। तो वो कौन सा होता है, इंक्रीज़ करने के लिए हार्डनिंग ऑफ concrete स्ट्रेंथ के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो इंक्रीज एक्सेलरेट और डी एक्सेलरेट करने के लिए सेटिंग टाइम को इंप्रूव देर करने के लिए resistance against freezing and thawing के अगेंस्ट, ठीक है। और सीमेंट को मतलब वाटर प्रूफ बनाने के लिए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। थर्मल क्रैकिंग के अगेंस्ट यूज़ करते हैं इन concrete में जो होता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो ये आपके रेफरेंस के लिए मैंने दे रखा है यहाँ पे, जो भी मैंने आपको बताया सेम वही पॉइंट्स लिखे हुए हैं यहाँ पे। तो आज हम लोगों ने डिस्कस करा chemical admixtures के ऊपर, हमने प्रॉपरली एक डिस्कशन करी जिसमें हम लोगों ने, मैंने आपको बताया कि एक्सेलेटर्स, रिटार्डर्स जो होते हैं, उसके बाद वाटर रिड्यूसिंग admixtures जो होते हैं, सुपर प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, एयर एंड ट्रेनिंग एजेंट्स होते हैं, और इसकी जो जनरल प्रॉपर्टीज़ वगैरह हम लोगों ने प्रॉपरली डिस्कस करी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम लोग अपने competitive exams के point of view से देखें या हमारा academics जो रहता है उसके point of view से भी, academic में भी ये बहुत बार पूछा जाता है। अगर आप एग्जाम्स देते हैं concrete के रिलेटेड, जो concrete technology होता है तो उसके रिलेटेड आप एग्जाम देते हो तो उसमें आपको ये देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्वेश्चन इसके रिलेटेड पूछे जाते हैं कि एयर एंड ट्रेनिंग एजेंट्स के ऊपर नोट लिखो, उसके ऊपर, उसके बाद में सुपर प्लास्टिसाइजर या प्लास्टिसाइजर के ऊपर शॉर्ट नोट लिखो या रिटार्डर्स वगैरह के ऊपर, तो उसमें भी आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आप competitive exams की तैयारी कर रहे हो तो तब तो ये आपके लिए कंपलसरी है, क्योंकि इसमें से आपको कई बार क्वेश्चंस आते हैं तो आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं इसमें से। तो आप इसकी वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। तो अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell Icon को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जब मैं न्यू वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। तो मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.